Vande Mataram students. Students, today's our subject is maths. और मैथ्स सब्जेक्ट में हमने चैप्टर थ्री स्टार्ट किया था एडिशन, और हमने एडिशन के बहुत सारे सम्स किए और उसके हमने बहुत सारे ट्रिक देखे और सभी को सबसे ज़्यादा लाइनिंग काउंटिंग में और फिंगर काउंटिंग में मज़ा आया। तो बच्चों अभी क्या करना है, हमें माइंड का यूज़ करके ही हमें ये सारे के सारे सम सॉल्व करने होंगे। तो आज हम करने वाले हैं वर्ड प्रॉब्लम्स। बच्चों यहाँ पर हमें इस तरीके के वर्ड्स मिला के जो सेंटेंसेस बनते हैं वैसे हमें क्वेश्चन दिए गए हैं, उसकी मदद से हमें सम सॉल्व करने हैं। So let's start it. Number one, Manisha has a three erasers. Sonia gives her a three more. How many eraser does she have now? बच्चों मनीषा के पास थ्री इरेजर पहले से है और फिर सोनिया ने उसको थ्री इरेजर दिए, तो थ्री प्लस थ्री हो जाता है सिक्स। तो अभी उसके पास कितने इरेजर है? अभी उसके पास है सिक्स इरेजर्स। सो यहाँ पर सिक्स लिखा हुआ है। Now see word problem number two. There are five glasses on one tray and three on the other. How many glasses are there in all? बच्चों यहाँ पर हमें लिखना होगा कि एक ट्रे में पहले थे फाइव ग्लासेस, कितने थे? फाइव, और दूसरे ट्रे में है थ्री ग्लासेस। तो अभी सभी पूरे के पूरे ट्रे में मिला के कितने ग्लासेस हो जाते हैं? सो फाइव है बड़ा नंबर, तो वो हम माइंड में रखते हैं फाइव, सिक्स, सेवन, एट। यहाँ पर आंसर आता है हमारा eight glasses. In both tray there are eight glasses. दोनों मिला, दोनों ट्रे मिला के एट ग्लासेस होते हैं। Now see next question number three. A hen lays five eggs in a month and five eggs after three months. How many eggs did she lay in all? एक हैन है, उसने पहले फाइव एग्स दिए, कितने? फाइव। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लिखेंगे नंबर फाइव, प्लस की साइन करेंगे, फिर नीचे भी हमें नंबर लिखना है, कौन सा लिखना है। और दूसरे मंथ में, दूसरे मंथ में कितने दिए? दूसरे फाइव दिए। सो यहाँ पर हम दूसरा नंबर लिखेंगे नंबर फाइव, और उसका एडिशन कितना आता है चलो करते हैं। फाइव के बाद काउंटिंग करते हैं, five, six, seven, eight, nine and ten. So hen ने कितने एग्स दिए? सब मिला के टेन।
Ten eggs hen lays. ये आएगा हमारा answer. Number four, there are four members in team A and three members in team B. How many members are there all together? पहली टीम में फोर मेंबर्स है तो यहाँ पर हम नंबर फोर लिखेंगे। In another team there are three members, so write here number three. अभी हमें क्या करना है, ये दोनों नंबर को ऐड करना है ताकि हमें मिल जाएगा कि दोनों टीम में कितने मेंबर्स है। ओके स्टूडेंट्स, अभी यहाँ पर हमने नंबर लिख लिए। अभी ये दो नंबर का हम क्या करेंगे, सम करेंगे यानी एडिशन करेंगे। तो बच्चों फोर प्लस थ्री कितना हो जाता है, फोर फाइव सिक्स सेवन, कितना हो जाएगा, सेवन। क्या आएगा आंसर, सेवन। तो इसका आंसर आता है together are together are total seven members. Now see question number five. Sumit brought three cars and four balls. How many toys did the buy in all? Sumit बाजार गया और बाजार से उसने थ्री कार्स खरीदे और फोर बॉल खरीदे। थ्री कार्स खरीदा और फोर बॉल खरीदे। तो बच्चों अभी सारे के सारे टॉयस मिला के उसके पास कितने टॉयस हुए, चलो काउंट करते हैं। फोर फाइव सिक्स सेवन, इसका भी आंसर आता है seven. Sumit buy seven toys. Sumit buy seven toys. Sumit ने कितने खिलौने खरीदे, सेवन खिलौने खरीदे। तो इसका आंसर आता है सेवन। बच्चों अभी अगले पेज पे आते हैं कि उसमें क्या है, चलो देखें। Fun activity, fun activity, colour as indicated. Colour करना है हमें, जैसे यहाँ पर बोला गया है वैसे हमें कलर करना है। तो सबसे पहले देखते हैं कि इधर क्या करना होगा। सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर जितने भी जो सम हमें दिए गए हैं वो सारे के सारे हम सम सॉल्व कर ले, ले कर लेते हैं। बच्चों सिक्स प्लस थ्री कितना हो जाता है, सिक्स प्लस थ्री कितना होता है, सिक्स सेवन एट नाइन कितना होता है, नाइन। आगे करें, टू प्लस थ्री हो जाता, टू प्लस वन हो जाता है थ्री। फोर प्लस टू हो जाता है, फोर प्लस टू हो जाता है four five six six. One plus zero is equal to one. अगर हम किसी भी नंबर को ज़ीरो के साथ ऐड करते हैं तो उसका आंसर वही आता है जो नंबर दिया गया है, ज़ीरो नहीं आता बच्चों। वन प्लस थ्री प्लस फोर दिया गया है तो सबसे पहले हम फोर और वन को ऐड कर लेते हैं यानी फाइव सिक्स सेवन एट।
Write here eight. Three plus one plus three कितना हो जाता है? Three plus one is four, five six seven. Write here number seven. Three plus two, three plus two is equal to five. Four plus five, four plus five हो जाता है नाइन। बच्चों आपको फिंगर काउंटिंग करनी है तो वैसे ही आप ऐड करना। Two plus five, five plus two कितना होता है? फाइव सिक्स सेवन, सेवन हो जाता है। So write here number seven. बच्चों अभी ये एडिशन तो कर लिया, अभी यहाँ पर हमें क्या बोला गया है कि आपको यहाँ पर कलर करना है, जैसे यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं उसके हिसाब से। Colour with yellow if sum is nine. अगर हमारा सम जहाँ पर भी नाइन आता है वहाँ पर हमें येलो कलर करना है। जैसे कि यहाँ पर सम हमारा नाइन आया तो वहाँ पर हमें येलो कलर करना है। मैं वाई लिखती हूँ, लेकिन आपको क्या करना है, येलो कलर करना है पूरे में। और आगे देखें तो नाइन कहाँ पर आंसर आता है, यहाँ पर आता है, तो वहाँ पर आपको येलो कलर करना है और कहाँ पर भी नहीं आता। तो बच्चों इस तरीके से आपको पूरे के पूरे फ्लावर में कलर करना है। जैसे कि दूसरा इंस्ट्रक्शन इस तरीके से दिया गया है, पर्पल फॉर थ्री। अगर हमारा सम का आंसर थ्री आता है वहाँ पर हमें पर्पल कलर करना है। जैसे कि ये पिक्चर में हम देखें तो यहाँ पर हमारा आंसर थ्री आता है तो वहाँ पर हमें पर्पल कलर करना है। बच्चों आपको कलर करना होगा। यहाँ पर मैं पी लिख दी हूँ, लेकिन आपको वहाँ पर कलर करना होगा। तो बच्चों इस तरीके से यहाँ पर इंस्ट्रक्शन के हिसाब से आपको कलर करना है। ये चाहो तो आप अपने पेरेंट्स की हेल्प लेके इस पूरे में आपको कलर करना होगा। समझ में आया बच्चों? ये हुई हमारी फन एक्टिविटी। अभी हम अगले पेज पे आते हैं कि उसमें क्या है। चलो देखें स्टूडेंट्स, मैथ्स लैब एक्टिविटी। ये है एक एक्टिविटी है जो आप अपने घर पे भी कर सकते हो। तो चलो बच्चों देखें इसमें क्या करना है। लेट्स लर्न बेसिक एडिशन। चलो हम बेसिक एडिशन सीखते हैं। पहला पॉइंट देखें, take a paper plate and fold it into half. अभी एक पेपर प्लेट लेना है और आपको इस तरीके से हाफ पार्ट में आपको फोल्ड करना है। क्या करना है? फोल्ड करना है। आगे क्या करना है?
Unfold the plate and keep it on the table. अभी क्या करना है, प्लेट को अनफोल्ड करो, इस तरीके से गैप आ जाएगा बीच में, फिर उसको टेबल पे रखो। फिर क्या करना है, place three rajma seeds on half of the plate. आधे वाले प्लेट में जो आधा इधर भाग आपका पार्ट होता है उसमें आपको थ्री राजमा रखने हैं। आपके पास जो भी, जो भी मतलब राजमा, राजमा नहीं है तो दूसरा कुछ भी चलेगा, जैसे मूंग की दाल भी चलती है, मूंगफली भी चलती है, वो भी आप रख सकते हो। वहाँ पर थ्री राजमा रखो, क्योंकि यहाँ पर थ्री प्लस सिक्स एडिशन हमें करने के लिए बोला है, इसलिए यहाँ पर हम थ्री राजमा रखेंगे। Place six rajma seeds on the other half, और दूसरे वाले पार्ट में हमें सिक्स राजमा रखने हैं। पहले थ्री रखोगे फिर सिक्स रखोगे। Now count the numbers of seeds. अभी सारे के सारे सीड्स हमें काउंट करने हैं, तो कितने होते हैं, one two three four five six seven eight nine. कितने हो जाते हैं, नाइन। कितने होते हैं, नाइन। ओके बच्चों, इस तरीके से आप ये इसकी ये वाली एक्टिविटी आप अपने घर पे कर सकते हो। Counting from the second half is always easier and faster. तो बच्चों इस तरीके से हम सेकेंड हाफ पे काउंटिंग करते हैं तो बहुत ही इजी होता है। जैसे कि यहाँ पर थ्री के बाद हम डायरेक्टली काउंट करें four five six seven eight nine, तो हमें डायरेक्टली नंबर उसका मिल जाता है। हम सारे के सारे हमें सीड्स काउंट नहीं करने पड़ते। समझ में आया बच्चों? चलो अभी आगे देखते हैं। आगे हमें करनी है ये चैप्टर की एक्सरसाइज। चलो स्टार्ट करें। A multiple choice question MCQs, tick right the correct options, यानी कि हमें करेक्ट आंसर पे टिक करना है। Number one, the sum of four and two is. बच्चों फोर और टू का सम का सम करेंगे तो उसका आंसर क्या आता है, यानी फोर प्लस टू करना है हमें। फोर के बाद हम काउंटिंग करते हैं फोर फाइव सिक्स, तो हमारा आंसर क्या आया, सिक्स कहाँ पर है, सिक्स है यहाँ पर, तो वहाँ पर हमें टिक करना है। Now see number two, what do we get by adding seven plus two. Seven plus two करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, ये हमें पूछा गया है। तो सेवन के बाद काउंटिंग करते हैं सेवन एट नाइन, तो हमारा आंसर आता है नाइन। नाइन लिखा हुआ है यहाँ पर, तो हम वहाँ पर टिक करेंगे। Now see next number three, three plus three plus three is equal to how many. So अभी क्या करना है, ये तीनों तीन नंबर को हमें ऐड करना है। पहले थ्री प्लस थ्री कर लेते हैं तो हो जाता है सिक्स, और सिक्स प्लस थ्री करेंगे तो six seven eight and nine. क्या आता है आंसर बच्चों, नाइन। सो नाइन लिखा हुआ है यहाँ पर, तो वहाँ पर टिक करते हैं।
Number four, four plus two is same as, four plus two है वो किसके बराबर है ऐसा पूछा है। तो यहाँ पर हमें देखना होगा ऐड करके नीचे सारे के सारे ऐड करेंगे तभी हमें पता चलेगा। ऑप्शन ए को हम ऐड करें थ्री प्लस टू तो थ्री प्लस टू हो जाता है फाइव, क्योंकि फोर प्लस टू तो कितना होता है फोर फाइव सिक्स, कितना होता है सिक्स होता है, कितना होता है सिक्स, ये फाइव होता है, या, यानी कि ये इसके बराबर तो नहीं है क्योंकि इसका आंसर सिक्स आता है, इसका आंसर फाइव आता है। बी पे देखो तो five plus one is equal to five, five के बाद काउंटिंग करें फाइव सिक्स, तो इसका आंसर आता है सिक्स, यानी four plus two is equal to five plus one होगा क्योंकि सिक्स और दोनों का आंसर सिक्स आता है, सेम आता है। तो ये है हमारा आंसर। सिक्स प्लस टू करें तो सिक्स सेवन एट आता है, ये बढ़ जाता है उससे, ये ग्रेटर नंबर है उससे, इसलिए ये इसके, इसके सेम, इससे सेम नहीं है। सो यहाँ ये आंसर हमारा नहीं आएगा, हमारा आंसर आएगा बी फाइव प्लस वन। चलो बच्चों अभी हम क्वेश्चन बी की ओर बढ़ते हैं। Question B, add the following solve mentally. बच्चों यहाँ पर हमें एडिशन करना है माइंड, माइंड की मदद से, यानी हम जो बड़ा नंबर है वो माइंड पे रख के कर सकते हैं और आप क्या इस तरीके से स्टैंडिंग लाइन खींच के भी आप कर सकते हैं। तो बच्चों आपको जो भी इजी लगता है वो आप कर सकते हो। तो बच्चों सबसे पहले देखें तो three plus two is equal to कितना होता है, हम थ्री को माइंड में रखते हैं, उसके बाद काउंटिंग करते हैं थ्री फोर फाइव, कितना हुआ फाइव सिक्स, यहाँ पर वन लाइन ड्रॉ करो, सिक्स के बाद काउंटिंग करें तो सेवन, यहाँ पर आंसर आ जाएगा seven, four four five and six, six. यहाँ पर अभी काउंटिंग करनी है हमें। सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे बड़ा नंबर लेंगे हम, बिगर नंबर है फोर, फोर को हम टू के साथ ऐड कर लेते हैं, four five and six, seven eight nine, answer आ जाएगा नाइन। बच्चों आप इस तरीके से भी कर सकते हो, यहाँ पर फोर लाइन ड्रॉ कर दो और सभी ऐड कर दो, इस तरीके से भी कर सकते हो। यहाँ पर सिक्स लाइन ड्रॉ करते हैं, one two three four five six seven eight, यहाँ पर आंसर आ जाएगा एट। यहाँ पर वन है, one five plus one is equal to six, seven eight nine.
Three plus three six and one is seven. तो यहाँ पर हम सेवन रखेंगे। तो बच्चों ये वाला क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट होता है। बच्चों यहाँ पर आपको जो भी ट्रिक इजी लगती है वो आप कर सकते हो। मैंने आपको यहाँ पर सारी ट्रिक सिखाई, माइंड का यूज़ करना भी सिखाया, लाइन की मदद से भी सिखाया। तो आपको जो भी अच्छा लगता है, जो भी आपको इजी लगता है वो आप उसकी मदद से आप एडिशन कीजिए। ओके स्टूडेंट्स, अभी हम क्वेश्चन सी की ओर आते हैं। नाउ सी क्वेश्चन सी, उसमें क्या है वो देखे। Add the add and colour the boxes. बच्चों हमने फन एक्टिविटी में देखा उसी तरीके से यहाँ पर कलर करना है। सबसे पहले यहाँ पर जो एडिशन के सारे के सारे सम्स है वो हम सॉल्व करते हैं। फिर क्या करना है, यहाँ पर बोला गया है कि अगर इतना आंसर आता है तो उसमें रेड कलर करो, इतना आंसर आता है तो उसमें ग्रीन कलर करो। इस तरीके से आपको कलर करना होगा। तो सबसे पहले हम सब कुछ सारे के सारे सम सॉल्व कर लेते हैं, फिर कलर आपको अपने आप करना है। इसमें मैंने पहले आपको समझाया कि किस तरीके से आपको कलर करना है, उसी तरीके से आपको कलर करना होगा बच्चों। यहाँ इसका आंसर जो भी आता है वैसा ही कलर करना है। तो चलो बच्चों सबसे पहले हम ऐड करते हैं, फिर मैं आपको एक दो समझा दूँगी। Two plus zero, two plus zero कितना हो जाता है? टू प्लस ज़ीरो होता है टू। अगर कोई भी नंबर, कोई भी नंबर को अगर ज़ीरो के साथ हम ऐड करेंगे तो वही नंबर हमारा आंसर आता है। Two plus three is equal to five. बच्चों ये आपको अपने आप करना है, फिर आप चेक कर लेना कि आपका आंसर करेक्ट आता है कि नहीं। Two plus one is equal to three, one plus three is equal to four, four plus one is equal to five, five plus one is equal to six, three plus one is equal to four, five plus zero is equal to क्या आएगा बच्चों? मैंने बोला कि ज़ीरो के साथ अगर कोई भी नंबर ऐड होता है तो वो ही आंसर आएगा। Three plus zero is equal to three, zero plus four is equal to four, four plus one is equal to five, zero plus two is equal to two, two plus two is equal to four, four plus two is equal to six, one plus one is equal to two, six plus zero is equal to six. तो बच्चों ये आते हैं हमारे आंसर। अभी बच्चों जहाँ पर भी टू आंसर है वहाँ पर रेड करो, जैसे कि यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर आएगा रेड कलर।
समझ में आया बच्चों? इस तरीके से आपको कलर करना होगा। यहाँ पर जैसे बोला गया है वैसे कलर करना है। ओके स्टूडेंट, सभी को समझ में आया। यहाँ पर हमारा चैप्टर नंबर थ्री पूरा कंप्लीट होता है। चैप्टर नंबर फोर हम अगले वाले वीडियो में देखेंगे।